राम राम किसान भाइयों, मैं पुरुषोत्तम कुमार फिर से हाजिर हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल KisanokipathshalawithPkraj में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे इस साल यानी 2022 के लिए सरसों की रिकॉर्ड तोड़ उत्पादन देने वाली पाँच किस्मों के बारे में। मैं आपको जो पाँच वैरायटियाँ सरसों की बताने वाला हूँ, वो पाँचों वैरायटियाँ बहुत ही अच्छी वैरायटियाँ रहने वाली हैं इस साल में। इसके अलावा इन किस्मों की बुवाई का समय कितना, खाद एवं उर्वरक की कितनी मात्रा खेत के अंदर डालनी है आपको, बीज दर कितनी डालनी है तथा इसकी बुवाई का सही समय क्या है, तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सरसों की बुवाई की। तो किसान भाइयों, आप सरसों की बुवाई 15 सितंबर से 15 नवंबर तक कर सकते हैं। बीज दर की बात करें तो एक एकड़ खेत के लिए सरसों का एक किलो बीज पर्याप्त रहता है। किसान भाइयों, हमेशा याद रखें कि आप हाइब्रिड बीज का ही उपयोग करें। किसान भाइयों, अब हम बात कर लेते हैं खाद एवं उर्वरक की। सरसों की बुवाई के समय आपको किस किस खाद की और कितनी कितनी मात्रा अपने खेत में डालनी है, तो इसके लिए किसान भाइयों आपको लेना है यूरिया 30 किलोग्राम प्रति एकड़, पोटास लेनी है 20 किलोग्राम प्रति एकड़, सिंगल सुपर फास्फेट लेनी है आपको 100 से 120 किलोग्राम प्रति एकड़ और इसके साथ आपको रीजेंट लेनी है 5 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। आप इन सबको अच्छी तरह से मिलाकर खेत में छिड़काव कर दें और इसके बाद आप अपनी सरसों की बुवाई कर दें। किसान भाइयों, आइए अब बात करते हैं कि कौन-कौन सी किस्मों की आपको बुवाई करनी है। इनमें से आप किसी भी किस्म की बुवाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमने जो किस्म ली है वो है किसान भाइयों बायर की प्रो एग्रो बावन बाईस। यह बहुत ही शानदार किस्म है, इसका उत्पादन आपको बहुत ही अच्छा मिल जाता है। दूसरी किस्म है किसान भाइयों पायोनियर सीड्स की 45S46। किसान भाइयों, यह किस्म बहुत ही अच्छी एवं शानदार किस्म मानी जाती है। इसकी बुवाई आप कर सकते हैं, यह आपको बहुत ही अच्छा उत्पादन निकाल करके देने वाली है। किसान भाइयों, तीसरी किस्म है श्री राम सीड्स की सोलह छियासठ। यह किस्म किसान भाइयों बहुत ही अच्छी किस्म है। इसके अलावा चौथी जो किस्म है किसान भाइयों वो है पायोनियर सीड्स की 45S42। यह किस्म भी किसान भाइयों बहुत ही बेहतरीन एवं शानदार किस्म है।
उत्पादन की दृष्टि से। किसान भाइयों, पांचवी जो किस्म हमने ली है वो है धान्या सीड्स की एम जे वन। यह किस्म भी किसान भाइयों पिछले दो तीन वर्षों से बहुत ही उत्पादन निकाल कर दे रही है। इस किस्म का उत्पादन बहुत ही अच्छा निकल कर आ रहा है। किसान भाइयों, आप इनमें से किसी भी किस्म की बुवाई करके एक अच्छा उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। किसान भाइयों, बात करें इनकी औसत उपज की, औसत उत्पादन की, तो यह किस्में आपको प्रति एकड़ लगभग 10 से 12 कुंटल तक उपज निकाल कर दे देती हैं। यदि आप सभी कार्य समय पर करते हैं, जैसे खाद या सिंचाई आपको अपनी फसल में यदि समय पर देते हैं, तो यह किस्में आपको 10 से 12 कुंटल प्रति एकड़ तक की उपज निकाल कर देती हैं। किसान भाइयों, जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।